नमस्कार दोस्तों, study with santosh YouTube education channel पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, जो वीडियो लेक्चर सीरीज़ हमने चला रखी है उसमें नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं। यहाँ पर जो एग्जाम HSSC द्वारा कंडक्ट किया गया है उसके रिगार्डिंग बनाया है ये वीडियो। हरियाणा ग्रुप डी भर्ती परीक्षा प्रश्न पत्र 18/11/2018 की जो फर्स्ट शिफ्ट थी उस प्रश्न पत्र का सॉल्यूशन हम आपके लिए एक्सप्लेन हम इस वीडियो में करेंगे। जो जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। पहला ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 69 था जो एग्जाम के अंदर। क्वेश्चन ये है, filling the blanks with correct option, सही ऑप्शन से ब्लैंक्स को फिल कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन है they could have been delayed by the snow. उसके बाद है यस दे। सेंटेंस का मीनिंग क्या रहेगा, वो कुड हैव बीन हो सकते थे। ठीक है, डिलेड, डिलेड मतलब देर, बाय द स्नो यानी बर्फ़ से, यानी बर्फ़बारी से उनको देरी हो सकती थी, बर्फ़बारी के कारण वो देरी से आ सकते। कुड हैव बीन का मतलब क्या होता है, ऐसी पॉसिबिलिटी जो पास्ट में हो सकता था लेकिन हुआ नहीं, जो पास्ट में हो सकता था लेकिन हुआ नहीं, तो उसके लिए हम कुड हैव बीन का यूज़ करेंगे। और ये जो सेंटेंस है दूसरा यस दे, ये क्या कर रहा है, इस सेंटेंस को सपोर्ट कर रहा है कि हाँ वो हो सकते थे। तो उसके लिए हम मेन वर्ब का यूज़ ना करके, मेन वर्ब का यूज़ नहीं करेंगे, जो हेल्पिंग वर्ब हैं उनका यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर दो ही हेल्पिंग वर्ब लेंगे, जो पहले वाली हेल्पिंग वर्ब हैं कुड हैव, कुड हैव का यूज़ करेंगे। तो, अ, आंसर हमारा रह जाएगा ए, सी गलत हो जाएगा, बी भी गलत हो जाएगा और डी भी गलत हो जाएगा। सही सेंटेंस रहेगा they could have been delayed by the snow, yes they could have, वो बर्फबारी के कारण देरी से आ सकते थे, हाँ वो आ सकते थे। ठीक है, ये है हमारा सही सेंटेंस। नेक्स्ट है 70 number question, the report is very critical and is clearly. जो रिपोर्ट है वो बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, एंड और इज क्लियरली और साफ तौर पर। अब इसमें क्या कैसे भरेंगे इसको, देखो सबसे पहले तो दिया गया है intended to, intended, intended to be और intend to be. Intend, intended का मतलब होता है इरादा, ठीक है, या होने की संभावना। इंटेंड, इंटेंड का अकेले का मतलब होता है इरादा और इंटेंडेड का मतलब होता है इरादा या संभावना ही होता है, उसका पास्ट हो गया, इंटेंड, इंटेंडेड, इंटेंडेड। ठीक है, तो जो रिपोर्ट है वो कैसी है, क्रिटिकल है, नाजुक है, और साफ तौर पर ऐसे होने की संभावना थी, पहले से ही ऐसी संभावना थी कि रिपोर्ट कैसी आएगी, क्रिटिकल आएगी। ये सेंटेंस है पूरा। रिपोर्ट बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, नाजुक है, एंड इज़ क्लियरली, और साफ तौर पर ऐसे होने की पहले से ही संभावना थी। तो यहाँ पर इंटेंडेड टू बी का यूज़ करेंगे क्योंकि इसके अंदर बी का यूज किया गया है और बी दिखाता है वाज वर की फॉर्म को, मतलब पहले से ही होने की संभावना थी ना, पास्ट की बात कर रही है कि पहले से ही ऐसे होने की इरादा या संभावना थी। तो इसके लिए हम इंटेंडेड टू बी का प्रयोग करेंगे क्योंकि इसके अंदर इंटेंडेड भी पास्ट में दिया गया है और बी की फॉर्म भी पास्ट में ही दी गई है। इंटेंड, इंटेंड टू को अकेले हम नहीं लेंगे क्योंकि इनके अंदर बी नहीं है, और इंटेंड टू बी हम नहीं लेंगे क्योंकि ये पास्ट में नहीं दिया इंटेंड। तो यहाँ पर सही आंसर रहेगा the report is very critical and is clearly intended to be. ठीक है, आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy one number, seventy one number question को करते हैं। Filling the blanks with suitable form of verbs. Form of verbs यानी tenses, form of verbs tenses ही होते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है सेवेंटी वन का, we blank दिया गया है रीड, रीड की वर्ब की फॉर्म हमने भरनी है सिंस टू ओ क्लॉक। हम दो बजे से पढ़ रहे हैं, मतलब पास्ट में किसी पॉइंट पर दो बजे थे, उससे लेकर अब तक, अब तक वो क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो पास्ट की कोई घटना जो पास्ट में स्टार्ट हुई हो और प्रेजेंट तक कंटिन्यू हो, तो उसके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस या प्रेजेंट परफेक्ट Tense का प्रयोग करते हैं। पोजेशन वगैरह के लिए प्रेजेंट परफेक्ट यानी हैज़ प्लस का वर्ब की थर्ड फॉर्म, और यदि कोई कार्य एक्चुअल में कंटिन्यू है तो उसके लिए प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर ये जो कार्य है सच में चल रहा है, तो इसके लिए प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का यूज करेंगे। यहाँ पर देखो सिंस भी दे रखे हैं, सिंस भी हमें बताता है, सिंस या फॉर जहाँ भी आ जाएँ वहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट या प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का हमें प्रयोग करना होता है। तो इसके अंदर हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का यूज़ करेंगे, यानी हैज़ बीन रीडिंग या हैव बीन रीडिंग। वी लिया है तो इसके साथ हैव बीन रीडिंग लेंगे, हैज़ बीन रीडिंग गलत हो जाएगा क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट ही हमारा यहाँ पर फुलफिल नहीं होगा। वाज रीडिंग तो बिल्कुल गलत है, पास्ट कंटिन्यूअस नहीं है, ये घटना प्रेजेंट तक आ रही है, और रीड्स यानी ये प्रेजेंट की बात कर रहा है, तो ये भी हम अकेला नहीं लेंगे। और वी के साथ रीड्स भी नहीं आ सकता क्योंकि we plural है और रीड्स सिंगुलर है। तो सही सेंटेंस आपका रहेगा we have been reading since two o'clock, हम दो बजे से पढ़ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है filling the blanks with suitable form of verb. वही है, सुटेबल फॉर्म ऑफ वर्ब से आपको इसके फिल करना है। He will unlock the door when he blank get there. ठीक है, इसकी हिंदी क्या रहेगी? He will unlock the door, वो दरवाजे को खोलेगा, फ्यूचर की बात है ना, खोलेगा। व्हेन जब, ही गेट देयर जब वो यहाँ पर आएगा तभी वो दरवाजे को खोलेगा। भाई उसके पास की होगी, बात ये है, तभी तो वो खोलेगा। देखो अब सबसे पहली बात ये है कि ये दोनों सेंटेंस जो हैं वो व्हेन से जुड़े हैं। किससे जुड़े हैं? व्हेन से जुड़े हैं। अच्छा, कह रहा है कि वो दरवाज़ा खोलेगा जब वो यहाँ पे आएगा, तो एक कंडीशन बन गई ना, जब वो आएगा तभी दरवाज़ा खुलेगा, उससे पहले तो नहीं खुल सकता। जब वो यहाँ पर आएगा तभी क्या होगा, वो दरवाज़ा खोलेगा। तो ये एक कंडीशनल टाइप का सेंटेंस इसमें बन गया। और कंडीशनल सेंटेंस में जब आपकी कंडीशन वाले सेंटेंस में देखते हैं कि क्या हम फिल करेंगे, जब आपका जो मेन सेंटेंस है उसके अंदर यदि विल दिया गया है तो इसके अंदर हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। देखो यहाँ पर विल दिया गया है ना, तो इसमें जो कंडीशन वाला पार्ट है उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। अगर यहाँ पर वुड दिया होता तो हम यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ हम कर लेते। ये कंडीशनल Tense का चैप्टर एक वीडियो था दस पंद्रह मिनट का जो आपको मैंने करवाया था, उसको ज़रूर देख लीजिए। उसी के ऊपर ये क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो मेन सेंटेंस है उसके अंदर विल दिया गया है, तो जो दूसरा पार्ट है उसके अंदर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये बिल्कुल सिंपल रूल है, ये आपको याद रखना है। दोबारा विल नहीं लगा सकते क्योंकि वो डबल विल एरर हो जाएगा। तो अगर विल है तो इधर फर्स्ट की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का हम सिंपली यूज कर लेंगे। तो ही के साथ सिंगुलर वर्ब ही आएगी और वर्ब की first form he gets there. ठीक है, क्योंकि गेट तो लगा नहीं सकते, गेट प्लूरल हो जाएगा, ही सिंगुलर है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी तो हमने देखना है, तो ही गेट्स देयर हो जाएगा और प्रेजेंट में भी हमने इसको रखना है। तो सही सेंटेंस हो जाएगा he will unlock the door when he gets there. तो इज गेटिंग गलत हो जाएगा, ये कंटिन्यू की बात कर रहा है, गोट पास्ट की, हैज़ गोट भी प्रेजेंट परफेक्ट की बात कर रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं है, सिंपल प्रेजेंट का यूज़ हम यहाँ पर करेंगे। जब वो यहाँ पर आएगा तो वो ही दरवाजे को खोलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy three number, choose the correct meaning of the underlined idiom from the given options. Idiom का क्वेश्चन है, जो अंडरलाइन ईडियम है उसका मीनिंग हमने बताना है। The speaker of Lok Sabha, Lok Sabha के स्पीकर ने stirred up a hornet nest by referring to the implementing changes in several rules. ठीक है, कह रहा है कि लोकसभा के स्पीकर ने stirred up a hornet's nest कर दिया कि जो लागू किए हैं बदलाव, अनेकों रूलों में जो लागू किए हैं बदलाव, उसके बारे में बात करके लोकसभा के स्पीकर ने क्या कर दिया, stirred up a hornet's nest कर दिया। इसका मीनिंग हमने बताना है कि क्या होता है। देखो stirred up a hornet nest क्या होता है, स्टिर्ड का मतलब होता है हिलाना, क्या होता है हिलाना, डुलाना, मूवमेंट करना। और हॉर्नेट का मतलब होता है एक तरह की मक्खी होती है जो बहुत ख़तरनाक होती है, जिसको हम अगर बिरड़ भी कहते हैं, बिंड या बिरड़, ठीक है, बहुत ही ख़तरनाक एक तरह का ततैया होता है ये, और मतलब उससे भी ज़्यादा, ततैया से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। आप अगर हरियाणा से हो तो बिरड़ से समझ जाओगे कि क्या होता है। तो अगर आप बिरड़ के छत्ते को हिलाओगे तो क्या होगा, बिरड़ यानी नेस्ट माने छत्ता, अगर आप बिरड़ के छत्ते को मूवमेंट करोगे तो क्या होगा, वो बहुत ख़तरनाक चीज़ है, ट्रबल वाली चीज़ है, ठीक है। इसका मतलब होता है मेक ट्रबल, ठीक है, मेक ट्रबल, या कह सकते हैं हम raise controversy. Raise controversy, controversy का मतलब होता है विवाद, विवाद का मुद्दा उठाना, विवाद भरा मुद्दा उठाना, ठीक है। संसद में जो है विवादित होते हैं, तो उसने क्या कर दिया, एक कंट्रोवर्सी को रेज कर दिया लोकसभा स्पीकर ने, या कह सकते हैं कि stirred up a hornet's nest कर दिया, या कह सकते हैं कि एक ट्रबल जो है उत्पन्न कर दिया, मेक ट्रबल कर दिया, और पूरी संसद में क्या होगी, हलचल होगी, विवाद भरा मुद्दा वहाँ पर उठ गया। Make and untrue story, untrue story वाला कुछ भी नहीं है। कंफ्यूज्ड हिमसेल्फ, खुद कंफ्यूज वाली बात भी नहीं है। परफॉर्म्ड ए डिफ़िकल्ट टास्क, ये कोई बहादुरी का काम थोड़ी है कि कोई डिफ़िकल्ट टास्क कर रहा है, बहादुरी का काम नहीं है। उसने मधुमक्खी के छत्ते को हिलाया है, इसका मतलब उसने मुसीबत वाला काम किया है, विवाद वाला काम किया है। तो यहाँ पर stirred up a hornet's nest का मतलब हो जाएगा रेज कंट्रोवर्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> seventy four number question, you can not befool me as I was not born yesterday. ये भी एक ईडियम है, तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते। बिफूल मतलब बेवकूफ़ बनाना, As I was no I was not born yesterday, मैं कल पैदा नहीं हुआ था। इसका मतलब क्या होता है कि तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते, मैं कल पैदा नहीं हो सकता हुआ था। इसका मतलब ये है कि कहने वाला कह रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा बुद्धिमान हूँ, या वो सच में है। तो इसका मतलब वो क्या है, वाइज है। और वर्ल्डली वाइज का मतलब होता है जो जगह जगह पे घूमया हुआ हो, जैसे घाट घाट का पानी पीने वाला, जिसने घाट घाट का पानी पिया वो क्या होता है, बुद्धिमानित होता है। तो वो होता है वर्ल्डली वाइज, या कह सकते हैं हम सांसारिक ज्ञानी, सांसारिक ज्ञानी या फिर घाट घाट का पानी जिसने पिया हो, तो उस आदमी को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो इसका मतलब यही है, तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते, मैं कल पैदा नहीं हुआ था। इसका मीनिंग रहेगा वर्ल्डली वाइज, यानी बुद्धिमान व्यक्ति। वीक मतलब कमज़ोर, अनेबल टू अंडरस्टैंड इस जैसा ही हो गया कुछ। गिव फॉल्स होप, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। <clears throat> तो इसका सही आंसर रहेगा वर्ल्डली वाइज, सांसारिक ज्ञानी या जिसने घाट घाट का पानी पिया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy five number, pick out the wrongly spelled word from the given words. दिए गए शब्दों में से जो रॉन्ग स्पेल्ड है उसको हमने फाइंड आउट करना है। तो इसमें बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूज़न रहता है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा वर्ड नहीं है, सौ दो सौ वर्ड हैं, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उनको कर लीजिए। बाकी इसका एक रूल ये भी है कि जब भी आप कहीं पर भी इंग्लिश का कुछ भी कर रहे हो और आपके सामने कोई ऐसा वर्ड आता है जिसकी स्पेलिंग को आप खुद से नहीं लिख सकते, तो उसको दो चार बार लिख के देख लीजिए, अलग से किसी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। तो दो चार बार देखोगे तो वो वर्ड आपको क्लियर हो जाएगा। इस प्रकार से आप अपनी जो इसको रॉन्ग स्पेल्ड है उसको अच्छा कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर चार दिए गए हैं, एटिक्वेट, ल्यूटिनेंट, सोलिलकोई और ब्यूरोक्रेसी। इनमें से आपको ये बताना है कि कौन सा रॉन्गली स्पेल्ड है। <clears throat> तो यहाँ पर देखते हैं एटिक्वेट। एटिक्वेट की स्पेलिंग बिल्कुल सही दी गई है, E T I Q U E double T E. ठीक है, ये शब्द कहाँ से बना, इसका कोई आ, मतलब बेस नहीं है। इसका मतलब होता है शिष्टाचार। शिष्टाचार जो आप एक दूसरे से व्यवहार करते हैं वो क्या कहलाता है, शिष्टाचार कहलाता है। Set of rules, set of correct behaviour. तो इसकी स्पेलिंग ये बिल्कुल सही है, E T I Q U E double T E. ठीक है, उसके बाद आता है ल्यूटिनेंट। ल्यूटिनेंट का मतलब होता है प्रतिनिधि। प्रतिनिधि, प्रतिनिधि क्या होता है, जब कोई व्यक्ति जो किसी कार्य को देख रहा हो वो वहाँ पर उपस्थित ना हो, तो उसका कार्य उसका प्रतिनिधि देखता है, उसका ल्यूटिनेंट देखता है। जैसे हमारे जो उपराष्ट्रपति जी हैं वो राष्ट्रपति जी के क्या हैं, ल्यूटिनेंट हैं, प्रतिनिधि हैं। अगर राष्ट्रपति जी यहाँ पर नहीं हो तो उनका कार्यभार कौन देखेंगे? उपराष्ट्रपति जी देखेंगे। तो वो एक तरह के ल्यूटिनेंट हैं, प्रतिनिधि हैं उनके। तो ल्यूटिनेंट जैसे आर्मी, एयरफोर्स वगैरह में भी ल्यूटिनेंट की रैंक होती है। वो कैसे बना है? L I E U, L I E U इसका मतलब होता है प्लेस, क्या होता है? जगह। और T E N A N T, tenant, tenant का मतलब क्या होता है? किराएदार, ठीक है, जो किराएदार, ठीक है, मतलब जगह को किराए पे देना, जगह को किराए पे देना। ल्यू मतलब जगह, एल आई ई यू मतलब जगह, T E N A N T मतलब किराएदार। जब आप किसी जगह को किराए पे दे देते हो तो जो किराएदार है वो उस जगह का क्या हो जाता है? प्रतिनिधि हो जाता है। एक्चुअल में तो नहीं है मालिक वो उसका, लेकिन उसका काम वही देख रहा है, काम वही देख रहा है जो किराए पे रह रहा है। तो ल्यूटिनेंट शब्द कैसे बना कि किसी के स्थान पर किराए पर रहना, तो ल्यूटिनेंट एक तरह पर किराए पर रहने वाली बात है। तो ल्यूटेनेंट, ठीक है, इससे बना है ल्यूटिनेंट। तो ये लोग ऐसे लोग होते हैं जो दूसरे का काम देखते हैं। जैसे जो सीनियर ऑफिसर हैं आर्मी, एयरफोर्स वगैरह में, वो डायरेक्टली जो छोटे रैंक के अधिकारी हैं जैसे कांस्टेबल है या हेड कांस्टेबल है, उनको इंस्ट्रक्शन नहीं देते, वो ल्यूटिनेंट को इंस्ट्रक्शन देते हैं और ल्यूटिनेंट फिर नीचे वालों को देता है। तो इसका मतलब ये ल्यूटिनेंट सीनियर अधिकारियों का क्या करते हैं? प्रतिनिधि करते हैं, प्रतिनिधि करते हैं, सीनियर अधिकारियों के, के तौर पर काम करते हैं। तो ल्यूटिनेंट का मतलब होता है प्रतिनिधि, और इसकी स्पेलिंग हम एल आई ई यू यानी इन प्लेस ऑफ टेनेंट ऐसे याद रखेंगे। इसके बाद है सोलिलोक्वी। सोलिलोक्वी मतलब होता है अकेले में बात करना, बड़बड़ाना। ये स्पेलिंग गलत है, इसकी सही स्पेलिंग रहेगी एस ओ एल आई, ठीक है, L O Q U Y, soliloquy, soliloquy मतलब अकेले में बात करना। ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो बना है सोली और दूसरा है L O Q U Y. L O Q U Y का बात होता, मतलब होता है बात करना, लोक। L O Q U Y का मतलब होता है बात करना, और सोली का मतलब होता है अकेला। सोली किससे बना है? सोलो से बना है। सोलो का मतलब होता है अकेला ही होता है ना, एस ओ एल ओ, सोलो का मतलब अकेला होता है ना, सोलो गेम्स। लेकिन उस सोलो से हमने यहाँ पर सोली ले लिया यानी अकेला, और L O Q U Y मतलब बात करने वाला।
अकेले में बात करने वाला, जो अपने आप से बात करने वाला, सोलिलोक्यू, उसको हम पागल या बुद्धिमान कुछ भी कह सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन इसका मतलब यही है कि अकेले में बात करना। तो इसमें डबल एल नहीं आएगा, सोलो में सिंगल एल आता है, तो इसका सही स्पेलिंग रहेगी S O L I L O Q U Y, soliloquy. Next है ब्यूरोक्रेसी। आंसर हमारा सी हो गया है। ब्यूरोक्रेसी का मतलब होता है अधिकारी तंत्र या राजतंत्र। इसके अंदर दो शब्दों से मिलकर बनाया है ये, ब्यूरो और क्रेसी। क्रेसी का मतलब होता है राज करना, C R A C Y. Cracy का मतलब होता है राज करना, और ब्यूरो का मतलब होता है ऑफिस, ठीक है, ऑफिस या विभाग, विभाग B U R E A U, जैसे central bureau of India, C B I, तो उसी का मतलब होता है विभाग। तो वो क्या है, एक विभाग है जांच का, जांच का विभाग है भारत का, ठीक है। तो विभाग जो राज करे क्या कहलाता है, नौकरशाही, मतलब नौकरी तंत्र या जो भी, मतलब इंडिया में क्या है, ब्यूरोक्रेसी ही है। जो विभाग के अधिकारी हैं वही क्या करते हैं, तंत्र को चलाते हैं। जो I P S I S अधिकारी हैं वही हमारे देश को चला रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी है, तो ये दो शब्दों से बनकर मिला है ब्यूरो और क्रेसी, ये जो बिल्कुल सही है। सोलिलोक्यू यहाँ पर आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 76 का, कौन सा जो गलत है वो हमने बताना है। तो विलेनियस, ट्रांसियंस, ग्रेवियंस और रिसीव। देखो <clears throat> विलेनियस किससे बने हैं, विलेन से बने हैं। विलेन का मतलब क्या होता है, बुरा, शत्रु या जो भी है, मतलब बुरे टाइप का आदमी क्या कहलाता है, विलेन कहलाता है, खलनायक कहलाता है जैसे। तो यहाँ पर जो है विलेन की ही, विलेनियस की ही स्पेलिंग गलत दी गई है। विलेनियस जो बनेगा, जो विलेन से बनेगा, V I double L A I N, इसका मतलब होता है विलेन। और उसको किसी भी चीज़ की अधिकता दिखानी हो तो बस हमने उसके आगे क्या लगाना होता है, ओ यू एस लगाना होता है। प्रीफिक्स ओ यू एस अगर किसी के आगे लगा देंगे हम तो वो क्या दिखाएगा, उसकी अधिकता को दिखाएगा, ठीक है। या कह सकते हैं कि वो नाउन से क्या बना देगा, एडजेक्टिव बना देगा। विलेन तो एक नाउन था और विलेनियस क्या है, एक एडजेक्टिव है। विलेनियस क्या है, एडजेक्टिव है, विशेषण है, किसी की विशेषता बताएगा। जैसे विलेनियस पर्सन, पर्सन की विशेषता विलेनियस बताएगा। लेकिन विलेन एक नाउन है, ये किसी की विशेषता नहीं बताएगा। विलेनियस क्या है, एक एडजेक्टिव यानी विशेषण। तो उसी की स्पेलिंग यहाँ पर गलत दी गई है। जो ये ई है इसके अंदर एक्स्ट्रा दिया गया है, ये नहीं आना चाहिए था। तो विलेनियस का मतलब होता है जो नीच, घिनौना या कमीना कार्य कोई भी, ठीक है, ठीक है।
या व्यक्ति कह सकते हैं, तो विलेनियस यहाँ पर गलत है। ट्रांसिएंस सही है, जो ये ट्रांस शब्द से बना है। ट्रांस का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना, ट्रांसपोर्ट ही होता है ना ऐसे, वो ट्रांसियस उसी ट्रांसपोर्ट से बना है। तो ट्रांस के आगे I E N C E लगा दिया गया है, इसका मतलब होता है क्षणिकता या नश्वरता। नश्वरता मतलब आदमी का मरना, तो ये भी तो एक ट्रांसियंस चीज़ है, हम पैदा हुए और हम मरेंगे, तो ये चलने जैसी कोई चीज़ है, तो ये ट्रांसपोर्ट जैसे ट्रांस शब्द से ही बनी है। तो ट्रांसियस का मतलब होता है नश्वरता। ग्रेवियंस का मतलब होता है दुख, ये गरीब से बना है, तो इसकी स्पेलिंग भी यहाँ पर सही दी गई है। जी आर, ग्रीफ की स्पेलिंग क्या होती है? जी आर आई ई एफ होती है। ग्रीफ मतलब दुख, उसी से क्या बना है? ग्रेवियंस बना है, एफ को वी बना दिया है और ए एन सी ई लगा दिया है, तो ग्रेवियंस हो गया। रिसीव का मतलब होता है प्राप्त करना, तो उसकी स्पेलिंग भी सही है। ये कन्फ्यूज़न करने वाली स्पेलिंग है, लेकिन आपको ध्यान रखना है। रिसीव की स्पेलिंग होती है R E C E I V E, मतलब प्राप्त करना किसी चीज़ को। नेक्स्ट है he is honour to his profession. तो यहाँ पर हमने आर्टिकल को फिल कर लेना है। देखो वो ऑनर है मतलब सम्मान की बात है अपने प्रोफेशन को, उसके प्रेशन, प्रोफेशन को वो उसके सम्मान की बात है। किसके सम्मान और किसका प्रोफेशन कुछ नहीं बताया गया है, तो इसका मतलब स्पेसिफिकली कुछ भी नहीं बताया गया है। तो ऑनर जो है अगर स्पेसिफिकली ना बताया जाए तो द का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि वो डिफाइनाइट के आगे लगाया जाता है जो निश्चित हो जाए। यहाँ पर अनिश्चित की बात कर रहे हैं तो ए या एन में से लगाएंगे। और ऑनर जो है, ऑनर ओ से बोला जाता है ओनर, ठीक है, और ओ क्या है, एक वोवल है, ठीक है, वोवल है, और वोवल के साथ हमेशा एन का यूज़ करेंगे। आपको पता भी है ये शब्द एक्सेप्शन में है, an honour. He is an honour to his profession, वो अपने धंधे के प्रति क्या है, एक ऑनर है, मतलब एक आइकन है, एक तरह का सम्मान की बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको याद रख लेना, ये डायरेक्टली क्वेश्चन में पूछते हैं। He is an, he is an honour to his profession. Ram gave me one rupee note, Ram ने मुझे एक रुपये का सिक्का दिया, ठीक है, एक रुपये का सिक्का। अब इस एक रुपये के सिक्के के बारे में क्या ये और, और इन्फॉर्मेशन दी गई है कि उसका सन क्या था, वो राम को कहाँ मिला था, या वो पुराना था, वो नया था, कोई भी स्पेसिफिक बात, या जो उसको शादी में मिला था, कुछ भी मतलब कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं दिया गया ना, बस एक रुपये का सिक्का दिया। तो कोई स्पेसिफिक एक रुपये का सिक्का नहीं है। अब आगे ये लगा देता that he found, that he found yesterday, जो उसको कल मिला था, that he, that he received in his marriage, तो ऐसा कोई एक रुपये के सिक्के की बात नहीं की गई है, सिंपली एक रुपये के सिक्के की बात की गई है, मतलब ये स्पेसिफिक तो नहीं है। स्पेसिफिक नहीं है तो इसका मतलब क्या है, दा तो नहीं आ सकता। तो वन के आगे क्या लगाएंगे, ए या एन में से लगाएंगे जो कि इनडिफाइनाइट हैं। वन का प्रोनाउंसिएशन ऐसे होता है वन, तो वह क्या है, कॉन्सोनेंट है। अगर हिंदी में कहें तो एक व्यंजन है। स्वर ए आ ई ई होते हैं और व्यंजन क ख ग ये होते हैं। तो क ख ग के अंदर ही वह आता है, तो व्यंजन है, व्यंजन के सामने हम ए लगाएंगे, तो यहाँ पर सही रहेगा Ram gave me a one rupee note, Ram ने मुझे एक, एक रुपये का सिक्का दिया। ठीक है, तो ये आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर हम समाप्त करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।